बिजाई के सात आठ दिन से लेके तकरीबन 40 दिन तक इम्पोर्टेंट चीज समझना है। जो लीफ एरिया बोलते हैं वो सबसे ज्यादा होगा, आपको वो कैसे भी बचा लेना है। इस एक महीने में आपको एक या दो बार पानी देना है, एक बार फर्टिलाइजर डालना है। अभी कीट कौन से है और रोग कौन सा है, सफेद रतुआ, पत्ती झुलसा, उसमें कोई माहू महिला आता है, बहुत ही नुकसानदायक है, लेकिन उसका उपाय बहुत सिंपल है। ये फ्लावरिंग की शुरुआत होने वाली है, अभी इसके बाद आपका स्प्रे नहीं होगा। फ्लावरिंग से पहले एक छिड़काव पोषक तत्वों का कर दे। धुम्मस आ जाता है तब ज़्यादा से ज़्यादा प्रमाण में ओस गिरता है, लेकिन ठंडी का प्रमाण बढ़ा तो यहाँ पे आपको बहुत ध्यान रखना है। और अभी लास्ट में मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट बात करने जा रहा हूँ। अभी पहला चैप्टर में मैंने सब कुछ समझाया आपको कि पहला जो कदम है आपने बहुत सही तरीके से अगर से कर लिया है तो तकरीबन सात से आठ दिनों में जर्मिनेशन आ जाएगा। अभी सरसों की खेती में आपको बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ समझना है। बिजाई के सात आठ दिन से लेके आपको तकरीबन 40 दिन तक वृद्धि विकास होता है और जो वृद्धि विकास होता है उसके ऊपर डालियाँ भी आती है। पहले पत्ते बड़े-बड़े आते हैं और उसके बाद में छोटे-छोटे आते हैं, बाद में अकेली डाली पे सीधे फूल आता है। और 40 दिनों के बाद में शायद आपको एक या दो बार मौका मिलेगा कि आप कीट रोग नियंत्रण कर पाओ, लेकिन आपको शुरुआत में जब बड़े-बड़े पत्ते होते हैं तब उसमें सूर्य प्रकाश को ग्रहण करके ना जो खुराक है, पहले ग्लूकोज बनता है फिर ऑयल बनता है, वो सब कुछ पौधा बना लेता है। कि इसी 40 दिन में आपके पौधे के पत्तों की संख्या और जो लीफ एरिया बोलते हैं वो सबसे ज़्यादा होगा, तो आपको वो कैसे भी बचा लेना है। अभी उसको मारने वाले कीट कौन से हैं और रोग कौन सा है जिसकी वजह से पत्तियां मर जाएगी, तो वो मैं आपको एक एक कदम बताने जा रहा हूँ। तो ये पीरियड है बिजाई से आठ दिन के बाद का और 40 दिन तक का, मतलब तकरीबन एक महीना पकड़ के चलो आप। इस एक महीने में आपको एक या दो बार पानी देना है और एक बार फर्टिलाइजर डालना है और दो से तीन बार, ज़रूरत पड़े तो चार बार। कई किसान भाई ने हमारे पिछले वीडियो में बोला है कि इतना सारा डालने से बहुत खर्चा होता है, लेकिन मैं मेरा बात ध्यान से सुनो, अगर ज़रूरत पड़ती है तो ही कीटनाशी और फफूंदीनाशी दवाई का प्रयोग करें, वरना मत करें। तो मैं आपको एक एक स्टेप आपको बताने जा रहा हूँ। तो पहला, जैसे ही जर्मिनेशन आता है वैसे ही सरसों में लीफ माइनर यानी कि जो पत्ता होता है, पत्ते के अंदर एक कीट आता है कि पत्ते की जो ग्रीन एरिया है जो क्लोरोफिल है उसको ही खाता है और वो इल्ली होती है, बहुत छोटी होती है और अंदर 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 चल के खाती है। ये जो इल्ली है उसको मारने के लिए आप क्या करें, तो उसके लिए बहुत ही बढ़िया उपाय है एग्रोर। एग्रोर जो दवाई होती है उसमें डाइमिथोएट होता है। तो एग्रोर आपको दो मिलीलीटर प्रति एकड़ के हिसाब से 200 से 400 लीटर पानी में घोल बना के छिड़काव करना है। उसके साथ में आपको ऐसा लगता है कि उगने के बाद ही दो तीन तरह के कीट आ गए हैं, नुकसान थोड़ा हो गया है, तो आप उसके साथ उसका ग्रोथ, वृद्धि विकास बढ़ाने के लिए आप फास्टर का प्रयोग कर सकते हो। तो फास्टर लेना है आपको एक लीटर पानी में दो मिली, यानी 200 लीटर पानी आपने बनाया है तो उसमें 400 से 500 मिली लेना है, जिसकी वजह से पत्तों में एक नई एनर्जी आ जाएगी और जल्दी से पौधा ग्रोथ करेगा। तो ये हो गया शुरुआत में, एकदम शुरुआत में आने वाले प्रॉब्लम का। उसके बाद में अगर आपको लगता है कि मस्टर्ड सोफ्लाई करके एक इल्ली आती है, दूसरा उसमें कोई माहू मोइला आता है, तो भी आप एग्रोर का प्रयोग कर सकते हैं सेम माप। अगर माहू मोइला थोड़ा आपको ज़्यादा लग रहा है तो आपको एग्लोरो जो क्लोरोपाइरीफॉस 20 प्रतिशत है वो लेना है आपको 200 मिली 200 लीटर पानी में डाल के आपको स्प्रे करना है। और अगर उसको आपको लगता है कि उससे थोड़ा ज़्यादा उपद्रव हो गया है तो थोड़ी सिस्टमेटिक प्रकार की दवाई जैसे कि क्रूज़र आपको लेना है 20 से लेके 40 ग्राम प्रति एकड़, जो 200 लीटर पानी में घोल बना के आपको छिड़काव करना है। तो ये करने से आपके ज़्यादातर कीटों का नियंत्रण हो जाएगा। और मैंने पहले ही बताया कि दवाई का सिलेक्शन, दवाई का प्रमाण, दवाई की फ्रीक्वेंसी आपको ज़्यादा नहीं लेनी है, as and when require base पे ही लेनी है। मैं चाहता हूं कि आपकी फसल में कोई रोग कीट ही ना आए, लेकिन आए तो ही करना है, खर्चा ज़्यादा नहीं करना है। और जैसे मैंने बताया फास्टर का, फास्टर का प्रयोग भी वही करना है जब आपको ऐसा लगे कि वृद्धि विकास बरोबर है नहीं, थोड़ा पीलापन है, या तो कीटों ने बहुत ज़्यादा मात्रा में पत्ते को खा लिया है, तो नया पत्ता ताकत से आने के लिए आपको फास्टर का प्रयोग करना है। आपको अनुभव होगा सरसों में एक ही तरह का रोग ज़्यादा आता है जिसको व्हाइट रस्ट बोलते हैं, सफ़ेद रतुआ, या तो दूसरा बहुत ज़्यादा अगर हो गया तो उसमें आता है पत्ती झुलसा, जिसको ऑल्टरनेरिया ब्लाइट भी बोलते हैं। ऑल्टरनेरिया ब्लाइट होता है वो ब्राउन कलर के पत्ती धब्बे होते हैं, व्हाइट रस्ट तो व्हाइट ही होता है। किसान भाइयों, यहाँ पे ध्यान रखना है कि व्हाइट रस्ट जो है वो शुरुआत से लेके फूल आने तक और फूल आने से लेके जब आपकी फली बैठती है तब तक आ सकता है। तीनों तीन समय में लक्षण अलग-अलग है। पहले पत्ती धब्बे के स्वरूप में आता है, फिर फूल जब आता है तो जो आपका नया सूट है, नया ग्रोथ है, उसको चपटा बना देता है और डिफॉर्म कर देता है, मतलब विकृत कर देता है, और उसके ऊपर फली आएगी वो भी विकृत आएगी, बराबर। तो ये विकृति भी लाता है, वो सिस्टमेटिक डिसीज है। और ऑल्टरनेरिया ब्लाइट जिसको बोलते हैं झुलसा, तो झुलसा जो होता है वो सिर्फ पत्ती धब्बे लाता है, बहुत सारे पत्ती धब्बे होते हैं और फिर पत्ते जड़ जाते हैं। तो दोनों रोग बहुत ही नुकसानदायक है, लेकिन उसका उपाय बहुत सिंपल है। उपाय है मेटल ग्रो। तो कि एक एकड़ में एक किलो लेनी है और पानी लेना है 400 लीटर। ये मेटल ग्रो ऐसी दवाई है, दोनों रोग को नियंत्रण में लाती है। किसान भाई याद रखना, सफ़ेद रतुआ पाउडरी मिल्ड्यू नहीं है, वो अलग है, छछिया नहीं है, वो अलग है। सफ़ेद रतुआ और ऑल्टरनेरिया ब्लाइट झुलसा दोनों एक ही दवाई से नियंत्रण होता है। तो आपको शुरुआत से लेके कभी भी आता है ये रोग तो आपको यही दवाई स्प्रे करनी है, मेटल ग्रो। ध्यान रखना, ये जब रोग आएगा तब आपकी सरसों लगभग कमर तक की होगी, तो कमर तक की होने से उस टाइम पे पत्ते ज़्यादा होंगे। तो आपका जो स्टेज है 30, 35, 40 दिन का, ये रोग आने का समय है, तब ये जो प्रॉब्लम है सबसे ज़्यादा आने की संभावना है। तो ये करने से रोग अच्छी तरह से नियंत्रण हो जाएगा। आप सोचिए कि ये फसल अभी आपकी हो गई है 30 दिन की। 30 दिन के बाद आपको अंदर जाने का मौका बहुत कम मिलेगा और 30 दिन के आसपास एक पानी भी आप लेते हो, तो उसी पानी में आपको एक इम्पोर्टेंट काम करना है फर्टिलाइज़र का। अगर आप इस टाइम पे फर्टिलाइज़र डालते हो तो आपको उत्पादन क्षमता बहुत बढ़ जाएगी। और जैसे कि मैंने पहले चैप्टर में बताया था कि अगर आपकी फसल कैस्पर टाइप की वैरायटी है, जो फैलती भी ज़्यादा है, बढ़ती भी ज़्यादा है, आपकी जियोन टाइप की वैरायटी है, तो आपको ये 30 दिनों के आसपास में एक फर्टिलाइज़र अवश्य डालना चाहिए, एक पानी अवश्य लेना चाहिए, क्योंकि ये फ्लावरिंग की तैयारी है। अभी फ्लावरिंग की तैयारी के लिए आप फर्टिलाइज़र जब डाल रहे हो तो आपको डीएपी पहले डाल दिया है आपने, पोटास पहले डाल दिया है, तो अभी डालने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा यूरिया ले लो, 15-20 किलो, ज़्यादा से ज़्यादा एक एकड़ में 25 किलो यूरिया ले लो, ज़्यादा नहीं डालना है। हाँ। और उसके साथ में क्योंकि ये तिलहनी फसल है, आपको सल्फर मैक्स लेना है। अभी सल्फर मैक्स क्यों? क्योंकि सल्फर मैक्स दाने स्वरूप में होता है, आपकी फसल में पत्ते ज़्यादा है और उस टाइम पे ओस भी गिरेगी, बराबर। तो आप जब डालते हो तो वो पाउडर स्वरूप डाल दिया आपने, तो पत्ते के ऊपर पाउडर रह जाएगा और फिर ओस गिरेगी तो वो सल्फर पिघलेगा, बराबर, और पत्ते को जला देगा। आपने जैसे ही डाला कोई भी पत्ते पे टिकेगा नहीं, क्योंकि पत्ते ऐसे होते हैं, तो पत्ते पे से नीचे गिर जाएगा, ज़मीन में चला जाएगा, जहाँ पे उसकी ज़रूरत है, ज़मीन में उसकी ज़रूरत है वहाँ चला जाएगा। फिर आप पानी लेते हो तो जल्दी से पिघल जाएगा और जड़ों को तुरंत मिल जाएगा। आपके पास कैस्पर या उसके जैसी हाइब्रिड टाइप की वेराइटी है जिसका प्रोडक्शन आपको 10, 12, 14 क्विंटल तक लेना है, तो आपको सल्फर यहाँ पे डालना अति आवश्यक है। आप डाल दो बिना पूछे किसी को। और वो कितना डालना है कि अगर आप 15-20 किलो 25 किलो यूरिया लेते हो तो उसके साथ कम से कम 6 किलो आपको डालना है। पहले अगर आपने 6 किलो डाला है तो अभी फिर से 6 किलो डालना है। पहले आपने नहीं डाला है या तो 3 ही किलो डाला है तो अभी 9 से 12 किलो डालना है। तो किसान भाइयों, ये मैंने फर्टिलाइज़र की बात की, पानी की बात की। अभी एक और एक बात करनी है आपसे कि ये फ्लावरिंग की शुरुआत होने वाली है, फ्लावर आने वाले हैं। अभी इसके बाद आपका स्प्रे नहीं होगा, तो आप एक छिड़काव एक पोषक तत्वों का या तो बायोस्टिमुलेंट का कर दे। अगर आपकी ज़मीन अच्छी है तो फ्लावरिंग से पहले आपको स्टेलर लेना अति आवश्यक है। तो आपको दो मिली प्रति लीटर पानी, यानी कि आपकी 20 लीटर वाली टंकी है तो आपको 40 मिली डालना है, या तो आपकी टंकी 15 लीटर की है तो 30 मिली डालना है, या तो 200 लीटर का बैरल लेके रखा है आपने तो आपको उसमें 400 मिली डालना है और स्प्रे कर देना है। और वो दवाई इतनी अच्छी है ग्रोथ वृद्धि विकास के लिए कि कोई आप दूसरी एग्रोर जैसी कीटनाशक प्रयोग कर रहे हो या तो मेटल ग्रो जैसे मैंने बताया वो प्रयोग कर रहे हो तो उसके साथ मिल सकती है। तो ये करने से पौधा मजबूत रहेगा, उसमें पोषक तत्वों की कमी नहीं आएगी, फ्लावरिंग अच्छी तरह से आएगा, ज़्यादा आएगा। और अभी लास्ट में मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट बात करने जा रहा हूँ किसान भाइयों कि आपने कोई भी वेराइटी चयन की है, आप कोई भी इलाके में हो, लेकिन आप सरसों नॉर्थ इंडिया में ही होती है, मतलब नर्मदा नदी से ऊपर के एरिया में ही होती है। तीन तरह के क्लाइमेटिक सिचुएशन आने की संभावना रहती है। पहली क्लाइमेटिक सिचुएशन ये रहती है कि कोहरा आता है, यानी कि धुम्मस आ जाता है, रोड पे कुछ दिखाई नहीं देता। और ये कब आता है? दिसंबर और जनवरी में आता है। तब आपकी फसल कब कितनी होगी, मतलब आपने 15 अक्टूबर के आसपास में एक, एक टेंटेटिव डेट लेते हैं कि 15 अक्टूबर के आसपास में प्लांटिंग किया है, तो 15 अक्टूबर से 15 नवंबर, 15 दिसंबर, 15 दिसंबर के आसपास में आपका 50% फ्लावरिंग होगा और 50% आपका फलियाँ बनना शुरू हो गई होगी, शायद 2-5% फलियाँ बनी भी होगी और पत्ते कम से कम होंगे, बराबर। ज़मीन के पास में सट के एक आध दो फीट तक पत्ते होंगे। आपका सरसों हो गया होगा 4-5 फीट का, तो उसी समय पे धुम्मस आता है। तो धुम्मस जब आता है तब ज़्यादा से ज़्यादा प्रमाण में वहाँ पे ओस गिरता है। तो ओस गिरता है तब तक तो ठीक है, चल जाएगा, बराबर। लेकिन ठंडी का प्रमाण बढ़ा तो ये कन्वर्ट होगा ओस से सीधा फ्रॉस्ट में, जिसको आप पाला पड़ना बोलते हैं। तो यहाँ पे आपको बहुत ध्यान रखना है। अगर ऐसी सिचुएशन खड़ी होती है तो क्लाइमेट डिपार्टमेंट, जो मीट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, वो भी आपको रेडियो पे, टीवी पे, मोबाइल पे हम भी आ, देते रहते हैं कि अभी 3-4 दिनों में पाला पड़ने वाला है, ठंडी का मौसम बढ़ने वाला है। तो वहाँ पे फ्रॉस्ट इंजरी यानी कि पाला पड़ने का प्रॉब्लम ज़्यादा होने वाला है। तो वहाँ पे एक बार आप पानी ले लो, ये पहला उपाय है। पानी नहीं लिया है, ज़मीन में नमी ज़्यादा होगी तो ज़मीन ज़्यादा ठंडी होगी तो जो ओस है वो सीधा नीचे चला जाएगा, जो कोहरा का पानी है वो नीचे चला जाएगा, बराबर। तो पत्ते के ऊपर पानी रहेगा नहीं। अगर पत्ते के पानी रह गया और वो बर्फ़ में कन्वर्ट हो गया, वो पाला पड़ गया तो उसको जला देगा।
बराबर। तो एक उपाय ये है, मैंने पहले से आपको बता के रखा है कि ऑर्गेनिक सबसे ज़्यादा डालो। ऑर्गेनिक कार्बन नहीं है तो ऑर्गेनिक कार्बन पहले से डाल के रखो, जैसे संचार भूमि का, का प्रयोग करो। इस टाइम पे पानी लेते हो तो ज़मीन का तापमान ऑर्गेनिक के कारण थोड़ा बढ़ जाता है, तो आपका खेत पाले से बच सकता है। तीसरा कोई केमिकल उपाय भी है, मार्केट में बहुत सारे अवेलेबल हैं, तो उसका भी आप प्रयोग कर सकते हो, लेकिन फसल को इस समय पे पाले से बचाना बहुत ज़रूरी है। उसके लिए मैं और एक भलामण करना चाहूँगा, अगर आप वो कर सको कि भाई फ्लावरिंग के टाइम पे जैसे मैंने बताया था स्टेलर का प्रयोग करना है और कोई माइक्रोन्यूट्रेंट आप स्प्रे करते हो, लेकिन उसके साथ में ही आप नैनोविटा कैल्शियम ले लेते हो। नैनोविटा कैल्शियम जो है वो पत्ते को मजबूत रखता है, तो वो एक प्रयोग कर सकते हो। या तो एक और उपाय है कि पौधे को आप मजबूत कर सकते हो। पौधे को मजबूत करने के लिए इसी समय पे 30, 40 या 50 दिन पे एक बार सिलिकॉन का प्रयोग कर सकते हो। सिलिकॉन जो है वो बहुत बढ़िया उपाय है, जो पत्तों को, तने को, नया जो सेंडा आता है मतलब ऊपर का ट्विग्स होता है उसको मजबूत रखेगा, तो वो पत्ता थोड़ा मजबूत रहेगा, पौधा थोड़ा मजबूत रहेगा, तो पाले की असर थोड़ी कम होने की संभावना है। पाले का मैनेजमेंट के लिए मैंने पूरा ब्यौरा दिया आपको, बराबर। आपके वहाँ कोई दूसरा प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट में डाल के हमको ज़रूर बता सकते हैं। तो यहाँ पे हम ख़त्म करने जा रहे हैं इसका दूसरा चैप्टर। आपको जो भी प्रश्न आपके यहाँ पे मैंने कवर नहीं किए हैं वो प्रश्न आप कमेंट बॉक्स में डाल के पूछ सकते हो।